Operations of goods and services, ये डिफरेंट ऑपरेशंस होंगे क्योंकि गुड्स आर डिफरेंट करेक्टरिस्टिक्स होते हैं उनके, सर्विसेज के डिफरेंट करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, तो उसकी वजह से जो इनका Operations management है वो भी डिफरेंट होते हैं। uh, अगर हम गुड्स के करेक्टरिस्टिक्स को देखें तो वो टेंजिबल प्रोडक्ट होता है, उसको हम देख सकते हैं, उसको हम टच कर सकते हैं, तो वो टेंजिबल होता है। उसकी हम एक बार Production की है तो उसकी हम इन्वेंट्री रख सकते हैं, वो अगर बिके ना तो उसको हम इन्वेंट्री के तौर पर रखेंगे और फ्यूचर के अंदर उसको सेल कर देंगे। या जब आ, क्या कहते हैं ज़्यादा डिमांड नहीं है तो उस वक्त हम उसकी इन्वेंट्री बिल्डअप करेंगे और जहाँ डिमांड जिस पीरियड में बढ़ जाएगी तो उसमें इन्वेंट्री से उसको डिमांड को मीट करेंगे। तो इसकी प्लानिंग डिफरेंट टाइप्स की होगी। सिमिलर प्रोडक्ट्स को आप एग्जैक्टली I would say कि not hundred percent but still बहुत सिमिलर प्रोडक्ट्स आप प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर बहुत ही कम डिफरेंस होगा एक प्रोडक्ट से दूसरे प्रोडक्ट के अंदर। जो कस्टमर्स इन्वॉल्वमेंट है Production के अंदर वो बहुत लिमिटेड होती है, कुछ में इन्वॉल्वमेंट हो जाती है। फॉर एग्जांपल जब हम परचेज करते हैं आ, क्या कहते हैं कोई चीज़, तो कई जगह पर ये होता है कि हमें अनअसेंबल्ड लेट से टेबल या चेयर मिल जाती है, उसको घर में आकर हम खुद असेंबल कर लेते हैं, तो वहाँ तक तो इसकी इन्वॉल्वमेंट हो जाती है कस्टमर की, बस इससे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इन्वॉल्वमेंट नहीं होती। प्रोडक्ट स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो जाते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। Production को हम ऑटोमेट कर सकते हैं क्योंकि स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो उसकी ऑटोमेशन हमारे लिए बहुत आ, आसान, रिलेटिवली आसान हो जाती है। क्वालिटी प्रोडक्ट की जो है वो हम आसानी के साथ एवेल्युएट कर सकते हैं क्योंकि ये टेंजिबल प्रोडक्ट है, तो इसको हम आ, इसकी क्वालिटी को हम आ, अच्छी तरह आसानी के साथ एवेल्युएट कर सकते हैं। On the other hand if we look at service, characteristics of service, तो ये इंटेंजिबल प्रोडक्ट है, इसको हम टच नहीं कर सकते, ठीक है। और इसके अंदर जो सर्विस हम प्रोवाइड कर रहे हैं, लॉयर जो हमें सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, कोर्ट में जाकर वो हमारा केस फाइट कर रहा है या कुछ और हमें काउंसलिंग कर रहा है, तो उसको हम टच नहीं कर सकते। हम इसको इसकी इन्वेंट्री नहीं हम रख सकते, ठीक है। अगर ये हमने प्रोड्यूस किया है तो उसी वक्त इसको कंज्यूम करना होगा, उसकी इन्वेंट्री नहीं होगी। फॉर एग्जांपल एक होटल है, उसके अंदर वो कमरे रहने के लिए प्रोवाइड करते हैं, अगर एक कमरा खाली चला गया तो वो कमरा उस दिन के लिए खाली गया, वो अगर कंज्यूम नहीं हुआ तो इसका मतलब है कि वो हम लूज़ कर गए हैं, उसकी इन्वेंट्री नहीं कर सकते कि फ्यूचर में यूज़ करें। तो वो इस सिलसिले में सर्विस बिल्कुल इसको वो नहीं हैंडल करेगी। Often it is unique. Again अगर मैं एग्जांपल दूं लॉयर की, तो यूनिक सर्विस प्रोवाइड करेगा, ठीक है, काउंसलिंग करेगा, लेकिन केस आपका फाइट करेगा, लेकिन हर केस डिफरेंट नौइयत का होगा, ये नहीं होगा कि बिल्कुल एग्जैक्ट सेम नौइयत का वो केस होगा। तो इसलिए it is usually unique service होती है। डॉक्टर अगर आपको काउंसलिंग कर रहा है, कंसल्टेशन प्रोवाइड कर रहा है, तो वो भी यूनिक होगी, आपकी इलनेस के हिसाब से वो आपको एक यूनिक सर्विस प्रोवाइड कर रहा होगा। नॉलेज बेस होती है ऑफ्टन, ठीक है। इसके अंदर जैसे मैंने अगेन एग्जांपल दी लॉयर की, डॉक्टर्स की, तो it is all knowledge based जो कि सर्विस प्रोवाइड की जा रही है, तो यूजली ये नॉलेज बेस्ड होती है। प्रोडक्ट डेफिनेशन एक स्टैंडर्ड नहीं है आपको मिलेगा। ए, ये जो सर्विस है इसके अंदर सिमिलर सर्विस नज़र नहीं आती, आ, बहुत जैसे मैंने कहा पहले कि यूनिक होती है तो उसके अंदर चेंजेस बहुत ज़्यादा होती हैं, तो कोई स्टैंडर्ड आप नहीं कह सकते कि जी ये जो डॉक्टर ने काउंसलिंग करनी है तो ये पंद्रह मिनट करेगा तो हर मरीज़ का पंद्रह मिनट का ही होगा, नहीं, उसके अंदर किसी का पाँच मिनट में भी उसको वो फारिग कर सकता है और कहीं आधा आधा घंटा उसका ले ले लेगा। तो वो उसको आप ये नहीं कह सकते कि जी ये आप उसने काम ठीक नहीं कर रहा क्योंकि जी आधा घंटा ले रहा है, क्योंकि वो तो रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसने प्रोवाइड करनी है कंसल्टेशन। तो इनकंसिस्टेंट प्रोडक्ट डेफिनेशन होती है। हायर कस्टमर इंटरेक्शन होता है, customer is part of the process, ठीक है ना। जब आप डॉक्टर के पास जा रहे हैं तो you are part of the process, doctor के साथ इंटरेक्शन हो रही, डॉक्टर आपको चेक कर रहा है, तो आप कह सकते हो कि you are good, जिसको डॉक्टर चेक करके बता रहा है कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, इसके अंदर। तो it's very high interaction, customer खुद मौजूद होता है, इंटरेक्ट कर रहा होता है। uh, ये frequently it is dispersed, the service is dispersed, ठीक है। तो इसके अंदर करेक्टरिस्टिक्स अगर आप देखें सर्विस और गुड्स के, तो वो बहुत डिफरेंट है और इसी वजह से इनकी जो आ, क्या कहते हैं Production, ये Operations management है वो भी बहुत डिफरेंट होगी। सर्विस की बिल्कुल अलग होगी, और इसकी गुड्स की वो अलग होगी, मैन्युफैक्चरिंग की अलग होगी और सर्विस इंडस्ट्री की अलग होगी। लेकिन हर जगह ये चीज़ आती है, जैसे लेआउट है तो हर जगह लेआउट का कॉन्सेप्ट है, तो वो सर्विस में भी होगा, वो मैन्युफैक्चरिंग में भी होगा, लोकेशन सर्विस में भी होगा, मैन्युफैक्चरिंग में भी होगा। तो ये चीज़ें सारी उधर होंगी, लेकिन किस तरह उसको अप्रोच करना है वो डिफरेंट होगा दोनों के लिए।